हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं हरे चने का स्नैक्स बनाने की रेसिपी। इसे आप ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हमने चना को छील लिया है, ये 200 ग्राम है। इसको अच्छी तरह से हमने धो लिया है और इसको हम पीस लेंगे। तो हम डालते हैं मिक्सी के जार में और एक इंच अदरक का टुकड़ा और छः कलियाँ हमने लहसुन का लिया है और दो हरी मिर्च इसमें हम ऐड कर रहे हैं और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे। चाय वाला कप से एक कप हम इसमें पानी डाल रहे हैं और अच्छी तरह से इसका पेस्ट बनाएंगे। आप चाहें तो बिल्कुल बारीक पीस सकते हैं, हम थोड़ा हल्का दरदरा ही रखेंगे। तो हमने इसको अच्छी तरह से पीस लिया है, बस इसी तरह का हमको चाहिए। तो अब हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और थोड़ा सा हमने चावल को भिगो लिया था पाँच से छः घंटे तक। ये डेढ़ सौ ग्राम चावल है, ये अरवा चावल है, कोई सा भी अरवा चावल ले सकते हैं वाइट वाला। और इसमें भी हमने एक कप पानी डालकर इसको भी पीस लिया है। ये अच्छी तरह से बैटर की तरह बन गया है। अब इसी में मिक्स करेंगे, इसी में डाल देते हैं। इससे नाश्ता बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है। तो अभी हम मिला देते हैं इसको और मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। और इसमें हम कुछ मसाले डालने वाले हैं। तो दो चम्मच इसमें हम बेसन डाल रहे हैं, इससे बहुत ही अच्छा क्रिस्पी टेस्ट आता है। तो हाफ टी स्पून हम ज़ीरा काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं, एक टीस्पून खड़ा ज़ीरा, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, इससे कलर अच्छा आता है। और थोड़ा सा हमने गरम मसाला ऐड किया है। आप अगर तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और एक टीस्पून हमने इसमें नमक ऐड किया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें। और काफ़ी सारा हमने धनिया पत्ता इसमें ऐड किया है और सभी को मिक्स कर लेते हैं। इसका बैटर देखने में लग रहा होगा काफ़ी थिक है, तो इसमें और हम पानी ऐड करेंगे। तो थोड़ा मिक्स कर लेते हैं और जितना ज़रूरत होगा उतना हम इसमें पानी डालेंगे। तो हमने सभी को इस तरह से मिक्स कर लिया। अब पानी हम थोड़ा सा अभी डालते हैं और फिर हम चला कर देख लेते हैं। तो इसमें अभी हमने पूरा पानी एक कप डाला हुआ है, कम लगा इस वजह से हमने पानी इसमें और ऐड कर लिया। तो ये इतना ही थिक बैटर चाहिए, ज़्यादा पतला भी नहीं है और ज़्यादा थिक भी नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छा हमारा ये बैटर बनकर तैयार हो गया है। सभी को हमने मिक्स कर लिया है। तो अब हमने तवा चढ़ा दिया है और चलते हैं बनाने।
तवा हमारा गर्म हो गया है, इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल लेते हैं। आप कोई सा भी ऑयल डालें, हम सरसों ऑयल में बना रहे हैं। तो एक टीस्पून हमने इसमें ऑयल डाला और चारों तरफ से इस तरह से हम फैला ले रहे हैं। तो ये अच्छी तरह से गर्म हो गया है तवा। तो इसमें अब हम डालते हैं बैटर को। तो हम बड़ा सा एक चम्मच लिए हैं और उसी चम्मच से हम इसमें डालेंगे। अब बैटर थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हैं या कम भी डाल सकते हैं, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो हम ना ज़्यादा बड़ा बना रहे हैं और ना ही ज़्यादा छोटा। तो इसे आप चने का स्नैक्स बोलें या चने का Chilla बोलें, और Bihar में इसे bhabhra के नाम से जाना जाता है, चने का भाभरा इसे बोलते हैं। तो इस तरह से चम्मच से ये फैला लिए हैं हम और एक मिनट के लिए इसको हम ढक देंगे। ढकने से क्या होता है, किसी प्लेट से या ढक्कन से ढकें, उससे ऊपर तक अच्छी तरह से भाप से पक जाता है, जिससे बहुत ही अच्छा लगता है और जल्दी पक जाता है। अगर बिना ढके आप बनाएंगे, पलटेंगे तो कभी-कभी टूटने का भी डर रहता है, इस वजह से ये टूटता नहीं है। एक मिनट के बाद हम दिखा रहे हैं, ये भाप निकल रहा है ऊपर से, अंदर से सीख गया है। तो अब हम इसको पलट लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर हम बना रहे हैं। तवा गरम हो जाए उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर दें। तो उलट पलट कर अच्छी तरह से सेक कर निकाल लें। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा से दोनों तरफ से सिक गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं और दूसरी बार भी हम इसी तरह से डालेंगे, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और उसके बाद हम बैटर को डालेंगे और चम्मच से ही इस तरह से फैला लें, आसानी से ये फैल जाता है। और थोड़ा सा ढक कर पकाएं। ऐसे अगर आप छोड़ देंगे ना, पलटेंगे तो कभी-कभी टूट जाता है और ऐसे ढकने से चारों तरफ ऊपर नीचे ये पक जाता है। तो हमने इसी तरह से सारे तैयार कर लिए हैं। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल taranoormodicare को, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो देखा आपने कितना इजी है बनाने में। इसे चटनी के साथ खाएं या ऐसे भी खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। गरम-गरम इसे खाएं, बहुत अच्छा लगता है, बच्चों को काफ़ी पसंद आने वाला है। तो आप अभी चने जो मिल रहे हैं हरे हरे, तो मार्केट से ख़रीदें और चने का भाभरा बनाएं, स्नैक्स बनाएं या फिर चने का Chilla बनाएं। तो इस तरह से बहुत ही टेस्टी हमारा बना है। तो कमेंट करके बताइए हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी। और अब हमें दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।